हम सब जानते हैं कि अमेरिका में समय समय पर बहुत सारे इंटेलेक्चुअल लोग पैदा हुए, जिन्होंने अपनी अपनी बातें रखी। उन्हीं में से एक बहुत ही इंटेलिजेंट आदमी थे walt Whitman, आज के हमारे पोएट। उनका एक कलेक्शन था लीव्स ऑफ ग्रास, उसी में एक पोएम थी Song of Myself. बहुत ही लंबी पोएम है दोस्तों, लेकिन इसका फर्स्ट स्टैंजा बहुत इंटरेस्टिंग है। इसको काफ़ी सारे सिलेबस में शामिल किया गया है। इस पोएम को पढ़कर एक बार की ऐसा लगता है कि walt Whitman को बड़ा नाज था कि वो अमेरिका में पैदा हुए हैं। जैसा कि वो पोएम की पहली लाइन में बोलते हैं, I celebrate my self, मैं खुद ही को सेलिब्रेट करता हूँ, एंड सिंग my self, और खुद ही के लिए गाता हूँ। थोड़ा एरोगेंट लगता है, लेकिन आगे साफ हो जाता है कि ये आई वर्ड पूरी ह्यूमैनिटी के लिए यूज है, वो सिर्फ खुद को नहीं बल्कि पूरी ह्यूमैनिटी को सेलिब्रेट कर रहे हैं। और इसके बाद वो आगे वाली लाइन में बोलते हैं कि वो जिन चीज़ों में मानते हैं हमें भी उन्हीं चीज़ों में मानना चाहिए। And what I assume you shall assume. Assume का मतलब यहाँ पर बिलीव करना है। मैं जिन चीज़ों में मानता हूँ तुम्हें भी उन्हीं चीज़ों में मानना चाहिए, क्योंकि for every atom belonging to me as good belongs to you. क्योंकि मेरी बॉडी जिस हर एक एटम से बनी हुई है, तुम्हारी बॉडी भी उन्हीं एटम से बनी हुई है। जिस मिट्टी का मैं बना हूँ उसी मिट्टी के तुम भी बने हो, अमेरिका की मिट्टी से। तो अब साफ हो गया कि ये पोएम अमेरिकन्स के लिए लिखी गई थी उस टाइम पर। आगे बोलते हैं कि वो बोलते हैं आई लूफ, मतलब मैं भटकता हूँ। कहाँ पे भटकता हूँ? घास के ऊपर। आगे समझ में आएगा, घास के ऊपर भटकता हूँ एंड इनवाइट my soul, अपनी आत्मा को पुकारता हूँ। आई लीन एंड लूफ, मैं भटकता हूँ, झुकता हूँ, एट my ease, झुकता हूँ और ऑब्जर्व करता हूँ, observing a spear of summer grass. गर्मियों के टाइम पर घास एकदम भाले जैसी, शूल जैसी नुकीली हो जाती है, तो उसको निहारते हैं। अब उसको निहारने से क्या मिलेगा? अब देखो दोस्तों, इस, इनके कलेक्शन का नाम ही लीव्स ऑफ ग्रास है, तो आप समझ जाओ यहाँ पे इन्होंने ग्रास वर्ड क्यों ऐड किया है। स्पेयर का मतलब होता है भाला, और भाले की तरह नुकीले की तरह यूज़ किया है यहाँ पे। लोफ का मतलब भटकना, लीन का मतलब झुकना, ईज का मतलब ईजी, ईजी वे में अपना कंफर्ट देखकर। ऑब्जर्व का मतलब देखना, ध्यान से देखना। लाइन में उन्होंने बोला है कि मैं झुकता हूँ, घूमता हूँ और बड़ा आराम से ऑब्जर्व करता हूँ गर्मियों के वक्त उस घास को जो एकदम नुकीली हो जाती है भाले की तरह, उसको ऑब्जर्व करता हूँ। आगे बोलते हैं माई टंग, मतलब मेरी जुबान, every atom of my blood, मेरा खून का एक एक कतरा इसी मिट्टी से बना हुआ है। फाउंड मतलब बना हुआ है, फ्रॉम this soil, इसी मिट्टी से, this air, इसी हवा से। Born here my parents, born here from parents and the same and their parents the same. मतलब मैं यहीं पैदा हुआ, मेरे पेरेंट्स भी यहीं पैदा हुए, उनके पेरेंट्स भी यहीं पैदा हुए और उनके पेरेंट्स भी यहीं पैदा हुए। आए और मैं now thirty seven years old in perfect health begin, अब थर्टी सेवन ईयर्स का हूँ।
सैंतीस साल का हो चुका हूँ in a perfect health, hoping to cease not till death. और मुझे यकीन है कि मैं जब तक मरूंगा नहीं, या कहें जब तक जिंदा रहूंगा, खुद को सेलिब्रेट करता रहूंगा, रुकूंगा नहीं। सीज not का मतलब रुकूंगा नहीं। Creeds and schools in abeyance. Creeds का मतलब धर्म, स्कूल्स का मतलब सोचने के तरीके। Retiring back a while sufficed at what they are but never forgotten. यहाँ पे इन दो लाइनों में उन्होंने कहा है कि ये धर्म और ये सोचने के तरीकों को कुछ देर के लिए मैं भुला देना चाहता हूँ और खुद ही को सेलिब्रेट करना चाहता हूँ, लेकिन ये घूम फिर कर मेरे पास वापस आ जाती हैं। ये तरीके, ये सोचने के तरीके, ये धर्म, ये इतनी सफिशिएंट है कि इन्हें भुलाया नहीं जा सकता। अब ऐसा कहने से हो सकता है इनके रीडर्स इनको गलत समझे, तो इन्होंने बुलाया है हार्बर फॉर गुड और बैड। हार्बर का मतलब शरण देना। वो कहते हैं कि मैं मन में सब कुछ रखता हूँ, बुरा भी रखता हूँ और अच्छा भी रखता हूँ। I permit to speak at every hazard, मतलब मुझे खतरा होता है, हैजार्ड का मतलब, मतलब मुझे आज़ादी है, मुझे इजाज़त है, परमिट है कि मैं हर एक खतरे के बारे में बोल सकूं। Nature without check with original energy, और नेचर ने मुझे एनर्जी दी है पोएट्री लिखने की, तो मैं लिखूंगा, ओरिजिनल एनर्जी के साथ लिखूंगा। मतलब कहने का मतलब, इस स्टैंजा में कहने का मतलब ये है, वो कहते हैं कि all man are born equal, और हर एक इंसान की शुरुआत सेम सी हुई है, उसी मिट्टी से वो बना है जिससे बाकी सब, खून का कलर भी सेम है, तो लोग दो डिफरेंट धर्मों को लेकर लड़ते क्यों रहते हैं। तो होप आपको ये स्टैंजा समझ में आया होगा और पसंद भी। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.